Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका सब्जेक्ट English के चैप्टर नंबर फोर का सॉल्यूशन। इससे पहले हमने chapter number first, second, third का सॉल्यूशन देखा है। अगर आपने किसी भी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहां पर जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। उन्हीं के साथ हमने assessment number first, second, third का भी सॉल्यूशन देखा है। यहाँ हम देखने वाले हैं लेसन नंबर फोर्थ का सॉल्यूशन। लेसन का नेम है My Childhood. इससे रिलेट आप क्वेश्चन देखेंगे जिनके हम आंसर करेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट है, what was the name of the book bought by Gandhi ji father? तो यहाँ लिखेंगे श्रावण पितृभक्ति नाटक। ठीक है। सेकंड है, do you think speaking truth is a good habit? तो आंसर लिखेंगे yes, speaking truth is a good habit. Third question है, write the plural form of teacher. Teacher का प्लूरल बताना है जो कि हो जाएगा टीचर्स। क्वेश्चन फोर्थ है, make a sentence with the word parents. Parents से आपको एक सेंटेंस बनाना है तो लिखेंगे my parents are very good. Fifth है, rewrite the sentence using the correct word from the brackets. आपको रीराइट करना है सेंटेंस को यूजिंग करके क्या, ब्रैकेट में जो वर्ड्स दे रखे हैं दोनों में से एक वर्ड को यूज करते हुए। तो यहाँ लिखेंगे my books and my lessons were my friends. यहाँ पर दो चीज़ें हैं तो यहाँ पर वर आएगा, सिंगुलर होता कोई भी तो हम लिखते वॉज। ठीक है। सिक्स क्वेश्चन है, write the three forms of the verb given below. आपको दिए गए वर्ब के थ्री फॉर्म लिखने हैं। तो आपको प्रेजेंट में दे रखा है, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल लिखना है। रिमेंबर का हो जाएगा रिमेंबर, पास्ट पार्टिसिपल में हो जाएगा रिमेंबर। परचेज का हो जाएगा परचेज, पास्ट पास्ट पार्टिसिपल में भी रहेगा परचेज। ठीक है। सेवेंथ क्वेश्चन है, arrange the following sentence in the sequence in which they appear in the story. दी गई स्टोरी में आपके जो स्टोरी है इसमें उससे रिलेट कुछ आपको सेंटेंस दिए गए हैं तो आपको अरेंज करना है। पहले कौन सा सेंटेंस आना चाहिए स्टोरी के अकॉर्डिंग और लास्ट में कौन सा आना चाहिए, तो इसी के अनुरूप हम जमाएंगे इन सेंटेंस को। तो रीराइट करना है हमें, करेक्ट सेंटेंस को सबसे पहले लिखना है। तो लिखेंगे I was about seven when my father left Porbandar. Second, there I was put in a primary school. Third आ जाएगा I do not remember having never told I lie during my school days. Fourth है I was very shy and avoided all company. Fifth है my books are books and my lessons were my only company companions. ठीक है।
अब देखेंगे एक्सरसाइज नंबर फोर्थ का सॉल्यूशन, जहाँ पर आपको क्वेश्चन फर्स्ट दिया गया है how old was Gandhi ji when his father left for Rajkot. तो यहाँ लिखेंगे seven years. Next second question है rearrange the words to make a meaningful sentence. Father a bought my book. तो यहाँ लिखेंगे my father bought a book. Third question है you have read about Mahatma Gandhi in the lesson. What qualities of Mahatma Gandhi would you like to follow in your life? तो लिखेंगे learning from mistakes, brave, forgiveness, intelligence, strength. तो इस तरह से हमने इस वीडियो में देखा लेसन नंबर फोर्थ का सॉल्यूशन, इसी के साथ देखा लेसन नंबर फोर्थ का भी सॉल्यूशन। इससे आगे और भी हम पार्ट्स देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।